नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजवल इंडिया और आपके साथ वेहूं काजो उनर आए चमोली के नगर पंचाय थराली के वार्ड नमबर चार के प्राणमती के जैता तोक से ख़बर सामनी आ रही है जहां पर अचानक भारी भूसकलन से दो आवासिय मकान मलबे में दप गए जबकि अन्य मकानों में भी मलबा पत्थरों से काफी नुकसान हुआ है जानकारी के मताबिक लगभग सुभा पात बदे जैता गाउं के उपर पहारी से दो च्वीड के पेड़ों का भूसकलन के कायन तूटने से उसके समीब से थराली पावर हाउस के लिया रही पानी की भारी भरकम नहर तूट गई जिससे नहर का सारा पानी नीचे आबादी के तरफ तेजी से बेकर भारी भूसकलन का रूप धारन कर लोगों के मकानों को भारी श्वती पहुचा गया है गनीमत रही कि ये घटना सुभा के समय हुई जिसे लोगों की जान बच पाई लेकिन लोगों के अवासे मकानों को भारी नुकसान पहुचा है आई आपको सुनवाते हैं आज पास के लोगों का चश्क दीदों का क्या कुछ कहना है प्राता पांस बजे के लगभग अपने नगरपन के थराली के वार्ड नंबर चार थराली जाओं में जो प्राणमकी तूर्प है वहां पे बारिस के कारण जो पूरोड़ा विहाग के द्वारा देव संचालिक पावर हाउस किया जा रहा है उसकी नहें टूटने से अपने प्राणमकी में दो से तीन मकाने पूंग से छितिगर्स हो चुछी है और मैं आपके माध्यम से कहना चाहिए कि पूरोड़ों में भी पिछले वर्स जो है कि संबंदित विवाग औरेड़ा को यह बताया था इस्थानिया लोगों के दोरा औ पर इन लोगों के सुरक्षा की द्रिश्टे से आप जो उपाय हैं वो करिए और अपने जितने भी आपर करमशारी होते हैं उनकों इस तरीके का काम वो करें कि वह जिससे लोगों को नुक्सान ना पहुंचे आज सबरे तकरीबन पांच बजे खरारी नगर पंचाज की प् को बारी खती पहुंची हुए जिसमें से दो मकान कोई तरह से भस्त हो चुके हैं और वहां पर रहने वाले लोगों को काफी नुक्सान हुआ है उनका सारा जो सामान है साजो सामान वो बिल्कुर नश्ट हो चुका है और वहां पर आज सुबरी जैसी हमें इसकुचरा मिली कि वहां पर यह नुक्सान हुआ है हमारे साथ नगर के नगर अध्यक्ष में वार नमबर चार में प्राणमती इस्तित गाउं में जो वार चार में इस्तित है वहां पे सुवें पांच वजे के लगवर पेड़ पोटने से पावर हाउस की नहर पेगरा और नहर में इतना पानी था कि सारा पानी वो बस्ति के बीज गया है जहां सेथ की हमारे उस वार में तीन मकाने जमिजोद हो गई है वो तो भगवान का सुक्र कर रहे हम लोग की जो वहां पे जानमान का खत्रा नहीं हुआ और सारे गाउंवाले वहां पे अभी भी बारिज बनी है तो जैसे घटना की सूचना स्थाने लोगों को लगे वो वहां पहुचे और रहत बचाफ का काम शुरू किया इसके बाद प्रशासन के और से राजजस उपने रिख्षक मौका मौायना करने के लिए पहुचे इस थाने लोगों ने बताये कि जिस नहर के टूपने से घटना घटी है उस नहर और पावर हाउस में विद्ध उत्पादन हो ही नहीं रहा है जबकि इस नहर में बिना वज़व के पानी छोड़ा गया ग्रामेंड बताते हैं कि स्थाने लोगों की अपील पर प्रशासने बरसाथ में इस नहर में पानी नहीं छोड़ने के निर्देश दिये थे परंतु इसके बावजू ठेकेदार की लापरवाही की वज़ों से पानी छोड़ा गया लोगों का कहना है कि यदि नहर में बेवज़ा पानी नहीं छोड़ा जाता तो ऐसी भयंकर घटना नहीं करती और लोग बेघर भी नहीं होते आपको ये भी बता दे कि यहां पर लगभग 10 परिवार निवास करते हैं और सभी भूसकलन की चपेट में आ गए हैं नरेंद्र भार्टी नगर पंचात अध्यक्ष प्रतिनिधी हमारे साथ फोन लाइन पर जोड़ गए हैं नरेंद्र जी बहुत स्वागत करती हूं आपको निजवल इंजे आपको नरेंद्र जी सुन पारे आप मुझे तो मिरी आवास उन तक नहीं पहुंच पार ये लेकिन लगातार हम कोशिश कर रहेंगे उनसे संपरक साथ ने की तो कई परिवार बेघर हो गए हैं बताया जा रहा है कि ठेकेदार के वज़ो से हाथसा हुआ है क्योंकि विद्ध उत्पादन का काम नहर के पास नहीं हो रहा था उसके बावजूद भी नहर से पानी छोड़ा गया जिसके वज़ो से कई लोग बेघर हो गए हैं दस परिवार यहां पर रहते थी सभी भूसलन की चपेच में आ गए जबकि मनोज पुरोहिद जो की यहां पर प्रभावित हैं और गोविन पुरोहिद की मकाने पूरी तरह से ध्वस्त हो गई हैं बताये जा रहा है कि घटना के बाद भी ठेकेदार नहर का पानी बंद नह नहीं करवाया तो मनोज पुरोहिद प्रभावित हैं वो हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं मनोज जी जी आपकी मकान और दुकान दोनों शतिगरस्त हुआ है इस जो बहार रहा है तो कोई मेरा मकान जी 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 बोलिए जी मकान पूरी गरस्त हो गया है और मकान क कि अंदर जो समान था वो भी सब नश्ट हो चुका है आप लोग ये आरोप लगा रहे हैं कि ठेकेदार के मनमानी के वज़ो से ये पूरा यहां पर पानी आया हाँ जी हाँ जी हाँ जी क्योंकि अगर जब पावर विद्यूत बादन होई नहीं रहा है तो बेवज़ा नहर चोड़ी गई है और कल उनका एक जी ही था जो तैसिल में उन्होंने अपना बयान दिया है कि हमने टेस्टिंग को नेर खोला था तो तो तुम टेस्टिंग के बंद क्यों नहीं हिया गया मनोज जी इसके अलाबा आप के रहे हैं कि आपकी मकान और दुकान पूरी तरह से शतिग्रस्त हो गई हैं क्या कोई राहत मिल पाई है अब तक प्रशासन के दौरा प्रशासन के दौरा अभी आस्वासन मिला है और लिकित कारवाई हो चुकी है और आस्वासन खाजे समागरी और टेंट की वरता मुझे दी गई है आप लोग कारवाई से संटूस्ट हैं कितने परिवार आप लोग रहते थे जहां पर ये पूरा भूस करन हुआ लैंड स्लाइड हुआ वहां पर चार-पांस परिवार थे और बागी परिवार और दूर हैं लोग सुरक्षित हैं पर मकान पूरी तरह से चतिगरस्त है कोई आस्वासन मिला कि हाँ जब तक घर ठीक तरीके से नहीं बन पाते तब तक आपको सुरक्षित थानों पर पहुँचाए जाएगा पर्सासन के गरब से पुरा आस्वासन मिला है ना उनका कोई परति निदी ना उनका कोई ठीक दार अभी तक हमारे पास आया है ठीक है उमीद है कि जब इस ख़बर को प्रमुकता से हम दिखा रहे हैं तो ठेकेदार पर भी आक्शन लिया जाएगा जो प्रशासन ने आंके बंद कर ली है वो भी आंके खोलेगा क्योंकि ठेकेदार के वज़े से ही यहादसा यहाँ पर हुआ है फिलाल मनो जी बहुत शुक्रिया आपका मारसा जुड़ने के लिए तो मनो जो प्रभावित जिनकी दुकान और मकान पूरी तरह से शतिग्रस्थ हो गया इस भूसकलन में बताया जा रहा है कि जो पावर हाउस में काम जो है वो नहीं हो रहा था तो ऐसे में पानी क्यों छोड़ा गया इस सबसे बड़ी वज़ा है ठेकेदार पर आरो पास पास के जो लोग है जो प्रभावित हैं वो लगा रहे हैं लेकिन ठेकेदार पर अब तक कोई आक्शन लिया नहीं गया है हाला कि जो प्रभावित हैं उनका साफतोर पर कहना था कि वो संटूस्ट हैं क्योंकि रहत उन्हें दी गई है नरेंद्र भारती नगर पंचात अध्यक्ष प्रत्मिदी हमारे साथ जुड़ गए हैं नरेंद्र भारती जी अवाज आ रही है जी जी बिलकुल आ रही है नरेंद्र जी यह जो हाथसा हुआ है पावर हाउस के पास पानी छोड़ा गया और पानी छोड़ने के बाद ऐसा हुआ कि कई परिवार प्रभावित हो गए बूस्खलन हो गया कईयों के घर खराप हो गए हैं कईयों की मकाने पूरी तरह से शति आपे वो जो आवाशिय मकान पे वो पूरूप से चतिग्रास हो चुका हैं जिसमें बिलकुल भी जो यह पावर हाउस जिस उरेडा के द्वाह संतालित की जारी थी जो इनोंने किसी छेगेदार को दिया है इस पे इनकी बिलकुल गोग लापरभाई के कारण ये कल यह जो ह आप उसको हैंडल करेंगे लेकिन इनकी लापरभाई के कारण ही कल सुबर इस तरीके का ये आपके तस्वीरों में देख रही हूं कि मकान पूरी तरह से खराब हो चुके हैं तो यह जो पीडित हैं जो प्रभावित लोग हैं उनको कहीं सुरक्ष से स्थानों पर क्या जग हैं यहां पर यह शुक्र है कि सुभा है कि सुटा करेंता हैं तरह हैं तो खले कि रुठार स्भीन को करना पर माँं दरा है और मीडित हूं को निकालने है सेають की है बिल्कुल नजी ची देखे यहाँ पर ये सुख्र है कि सुबहाग का वक्तावरना बढ़ा हादसा हो सकता था सुबहा लोग जाते हैं लोगों को पता चल गया आगर रात में ऐसा कुछ होता तो कितना बड़ा नुक्सान यहाँ पर हो जाता है उसकी जवाब नहीं किसकी होती तो इन पे बिल्कुल कानुनान जो है कि इन पे एक्षम लिया जाना चाहिए इनके खिलाब करवाई करना चाहिए चले ठीक है परसातन के इसाथ आपका अमारी बाता है और अपने नगर पंचे थराली की और से भी अपने जोलोग प्रभाई दिया उनको हर संभा मदद दिया यहां पर पर्यास किये जा रहे हैं चीक है ने जी बहुत शुक्री आपका हमारी साथ जुड़ने के लिए तो यह पूरा मामला जहां पर पावर हाउस में बताय जा रहा है कि बिजली उतपादन का काम नहीं हो रहा था उसके बावजूद भी वहां पर पानी का स्तमाल किया गया नहर से पानी छोड़ा गया जिसके वज़र से बुस्कलन जैसे स्तिती हो गई बुस्कलन की वज़र से कई पेड़ गिर गए और पेड़ घरों के उपर गिरे हैं जिसके वज़र से मलबा आ गया पत्थर आ गया कई घरों को नुकसान हुआ है अलाकि गनीवत रहे कि इ आपने रहें न्यूजवल इंडिया के साथ